इतिहास की सबसे बड़ी परीक्षा, ऐसी परीक्षा जिसमें दो पारी में 26 लाख से ज़्यादा अभ्यर्थी ने परीक्षा दी और उस परीक्षा की जो पवित्रता नष्ट हुई है, राजीव गांधी स्टडी सर्किल के वो लोग जो तकनीकी शिक्षा राज्य मंत्री की सदारत में काम कर रहे हैं, वो उनके नेशनल कन्वीनर है सुभाष गर्ग, जिसके पैटर्न राज्य के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत हैं। उनके करिंदों ने यह सिद्ध हो गया कि रीट के पेपर की चोरी करके और राजस्थान के अंदर बड़ी संख्या में कोचिंग सेंटरों के माध्यम से एक दो नहीं सैकड़ों करोड़ों का ट्रांजैक्शन किया है। एसओजी ने 2 करोड़ 20 लाख बरामद भी किए हैं। सारी जांच में सारी सुइयां जब मंत्रिमंडल में बैठे लोगों की ओर घूमने लगी, हमने सरकार से मांग की, हमने विधानसभा अध्यक्ष जी से भी गुहार की कि हम सदन में बहस करना चाहते हैं, अपनी बात रखना चाहते हैं, आप सरकार के साथ हमारी बात करा के मामले को सीबीआई को दें। अशोक गहलोत जी ने अब तक 4 अलग अलग मामले सीबीआई को सौंपे हैं, पर इस मामले के अंदर रीट की चीट के अंदर अपने सहयोगियों की तरफ बढ़ती हुई शक की सुइयों को देखते हुए वो नकार रहे हैं। आज 2 बार सदन स्थगित हुआ है। हमने साफ दो टूक शब्दों में कह दिया, सीबीआई की जांच रीट के पूरे मामले में जब तक जांच नहीं हो जाती, और इससे पहले भी जितनी परीक्षा है, ये परीक्षा में पास लेने का ठेका लेने वाला षड्यंत्र गिरोह जिसके तार शेखावाटी में है, अलग अलग कोचिंग सेंटरों में है, इन्होंने अब से पहले जितनी परीक्षा हुई है, हमें शक का कि उन सब परीक्षा में इसी प्रकार लेन देन और प्रश्न पत्र लीक करने का काम इस वीक सरकार में हुआ है। हम मांग कर रहे हैं एक दो शब्दों में कि सीबीआई से जांच कराओ। सरकार हठधर्मिता पर लगी है, सरकार नहीं चाहती कि सदन चले, हम चाहते हैं सदन चले और सरकार के नुमाइंदे चाहते हैं सदन से भागना। आज प्रश्न काल में हमारे प्रश्न लगे हुए थे, हमने माननीय अध्यक्ष जी से प्रार्थना की थी कि आप गृह मंत्री जी विराजे हैं, जो काम देख रहे हैं शांति धारीवाल, इनका वक्तव्य दिलाकर ये बता दो कि सीबीआई से जांच के जब सरकार ने मना कर दिया तो उसके बाद हमने संघर्ष किया और हमारा संघर्ष अनवरत सदन के अंदर और सड़क पर जारी रहेगा। हम सरकार को मजबूर करेंगे कि वो सीबीआई से जांच करा के जो संगठित गिरोह पिछले 2.5 सालों से इस राजस्थान के नौजवानों के अरमानों को लूट रहा है, वो उनका चेहरा सामने आए, उसके चेहरे से नकाब हटे और असली किरदार सामने आए जिनके खिलाफ कार्रवाई हो।
सरकार कह रही है 5 मामलों की जांच सीबीआई को दी, लेकिन अब तक एक में भी सीबीआई ने कोई कार्रवाई नहीं करी, तो कैसे भरोसा करें?
देखिए, अगर सरकार उनको भरोसा नहीं तो पहले 5 मामलों की जांच क्यों दी उन्होंने?
मैं समझता हूं जब कभी भी उनको राजनीतिक रसूखदारों को ठिकाने लगाना होता है तब वो सीबीआई में जांच देने में गुरेज नहीं करते। इसलिए ये बात कोई नहीं है, हिंदुस्तान की सबसे बड़ी एजेंसी के बारे में वो ये बात नहीं कह सकते और उनको सीबीआई में ये कहकर टालना कि परीक्षा टल जाएंगी, बिल्कुल नहीं है। परीक्षा अपनी जगह चलेगी और सीबीआई की जांच अपनी जगह चलेगी। दोबारा विज्ञापन निकाल के नौजवानों की भर्ती इसी 1.5 महीने में हो, ये हमारी मांग है। और सरकार नकल विरोधी अध्यादेश लाने का जो वादा इन्होंने एक वर्ष पहले किया था उसको इस सदन में लाकर अध्यादेश का सख्त प्रावधान करें, यह भी हमारी मांग है।
कल सरकार ने 58 पदों पर राजनीतिक नियुक्तियां की हैं, 11 विधायक हैं जिनको नियुक्तियां दी गई है बोर्ड निगम आयोग में। पहले भी आपने मामला उठाया था कि लाभ का
देखिए, अभी पोस्ट ऑफ प्रॉफिट के अंदर जो विधायकों को नियुक्ति दी गई है, मैं मेरे लीगल एक्सपर्ट से राय ले रहा हूं और निश्चित तौर पर पोस्ट ऑफ प्रॉफिट में जब ये आएंगे तो इनकी सदस्यता जाएगी, क्योंकि अगर लेजिस्लेट नहीं हुआ है उस जिन पदों पर उनको लगाया गया है, उनको राजस्थान की विधानसभा ने विधेयक के रूप में पारित नहीं किया है, तो पोस्ट ऑफ प्रॉफिट के दायरे में आकर निश्चित तौर पर उनकी सदस्यता जाएगी। ये बहुत बड़ी गलती सरकार ने अपने असंतुष्टों को साधने के लिए की है।
या डबल वेतन भत्ते ये सब ले सकते हैं विधायक?
किसी कीमत पर भी डबल वेतन भत्ता नहीं ले सकते ना। आपको ध्यान होगा, एक बार जया बच्चन को उत्तर प्रदेश में फिल्म सेंसर बोर्ड का सदस्य बनाया था और उन्होंने कोई वेतन भी एक्स्ट्रा नहीं लिया, पर सुविधा ली थी, उस पर उनकी सदस्यता गई थी। एक नहीं, सोनिया गांधी जी को पद छोड़ना पड़ा था। इन सारे विधायकों को पद छोड़ना पड़ेगा, हम इनको मजबूर करेंगे।
महादेव सिंह चंदेला कह रहे हैं सरकार ने तो बना दिया, विपक्ष का काम विरोध करना है, विरोध करती रहे।
देखिए, शायद से संविधान की उनको जानकारी नहीं। आर्टिकल 161 के अंदर मंत्रियों की संख्या सीमित की गई है और इसके साथ आर्टिकल 194 में प्रावधान किया गया है कि कौन-कौन से पदों पर सरकार नियुक्ति दे सकती है, उसके लिए क्या-क्या प्रावधान है। उन प्रावधानों को सरकार ने पूरा नहीं किया और निश्चित तौर पर राजस्थान के उच्च न्यायालय तक मैं इस मामले को लेकर जाऊंगा।
विकासाचा ध्यास म्हणजे।
Zee 24 तास.